हेलो गाइस, मैं एस गौतम। गाइस इस वीडियो को देखने से पहले यदि आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो गाइस इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं Profit and Loss Account में कौन कौन सी एंट्री यूज़ होती हैं या कौन कौन सी एंट्री प्रॉफिट एंड लॉस में हम यूज़ करते हैं। तो गाइस वन बाय वन मैं आपको Tally E R P nine में करके बताऊंगा। और उससे पहले जैसे कि मैंने एक्सेल सीट पे तैयार की हुई है एंट्रीज़, तो पहले मैं आपको समझाऊंगा, इन एंट्रियों के बारे में बताऊंगा, फिर आपको Tally E R P nine में करके बताऊंगा। तो जैसे कि आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है Sale Entry, तो सबसे पहले मैं आपको Sale Entry बताऊंगा। तो Sale Entry हम किस प्रकार करेंगे, तो गाइस जैसे कि Sale Entry है तो हम उससे पहले चले जाते हैं टैली पर। टैली पर जाने के बाद जाएंगे अकाउंटिंग वाउचर में। तो Sale Entry हमारी जो एंट्री होती है वो होती है सेल वाउचर में, तो हम सेल वाउचर को सिलेक्ट करेंगे। और गाइस सबसे पहले हम लेज़र अपने तैयार कर लेते हैं जो इस जो इन एंट्रियों में यूज़ होंगे। तो सबसे पहले जो Sale Entry हमारी बी एस ग्लास कंपनी, तो इसका हम लेज़र क्रिएट कर लेते हैं। नेम में आ जाएगा B S glass company, under में आ जाएगा सन्ड्री डेटर। तो ये हमारा सन्ड्री डेटर है, इसलिए हम इसे अंडर में सन्ड्री डेटर डाल देंगे। उसका नाम एड्रेस डालकर और उसका जी एस टी नंबर डालकर इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। तो गाइस यदि आपने जो हम जो लेजर होते हैं उनको कैसे क्रिएट करते हैं तो उसकी भी वीडियो मैंने बनाई हुई है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अब उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा लेजर है वो है आउटवर्ड सप्लाई। तो जो भी हम सेल करते हैं उसको आउटवर्ड सप्लाई बोलते हैं। तो ये हमारी अट्ठारह परसेंट आउटवर्ड सप्लाई है, तो ये किसके आएगा अंडर, ये आ जाएगा सेल्स अकाउंट के। फिर उसके बाद है आउटपुट जी एस टी, तो output C G S T at the rate nine percent, और ये किसके अंडर आएगा, ये आएगा ड्यूटी एंड टैक्सेस के अंदर। फिर उसके बाद output S G S T at the rate nine percent, ये भी किसके आएगा अंडर, ड्यूटी एंड टैक्सेस के। अब चलते हैं Purchase की एंट्री पर। तो Purchase की एंट्री हम इसमें लेजर क्रिएट करते हैं inward supply at the rate अट्ठारह परसेंट, तो ये किसके अंडर आएगा, ये आएगा Purchase अकाउंट्स के अंडर आएगा और इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। फिर उसके बाद है ऐसे ग्लास एल्युमिनियम एंड वर्क्स, और उससे पहले इनपुट I G S T, इस पर आई जी एस टी लगा हुआ है अट्ठारह परसेंट एट the rate अट्ठारह परसेंट, अंडर किसके आ जाएगा, ड्यूटी एंड टैक्सेस के। अब उसके बाद आता है ऐसे glass and aluminium works, S A glass S A glass company, तो अंडर किसके आ जाएगा हमारा, ये आएगा सन्ड्री क्रेडिटर। उसका नाम एड्रेस डालकर जी एस टी नाम जी एस टी नंबर डालकर इसको हम सेव कर देंगे। फिर उसके बाद है हमारी एक्सपेंसेस की एंट्री। अब ये ऑडिट फी की जो लेजर है उसको हम क्रिएट करेंगे। नेम में आ जाएगा ऑडिट फीस, अंडर में किसके आएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, और इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। फिर input C G S T at the rate nine percent, फिर इनपुट एस जी एस T ये हमने ऑलरेडी बना दिया है। तो गाइस जो हम अब लेजर क्रिएट करेंगे वो करेंगे यस एडवाइजर्स, और अंडर ये किसके आएगा, ये आएगा हमारा सन्ड्री क्रेडिटर, तो ये सन्ड्री क्रेडिटर में आएगा और इसका जी एस टी नंबर और एड्रेस डालकर इसको हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद है कन्वेंस एक्सपेंसेस। अब जो लेजर क्रिएट करेंगे वो करेंगे कन्वेंस एक्सपेंसेस का। कन्वेंस एक्सपेंसेस अंडर किसके आएगा, ये ये आएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। अब उसके बाद है टू कैश, तो टू कैश हमारा ऑलरेडी टैली में होता है। अब उसके बाद है नेक्स्ट लेजर हमारा फेस्टिवल एक्सपेंसेस एक्सपेंसेस, तो ये आ जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। अब उसके बाद है repair and maintenance expenses, name में आ जाएगा repair and expenses repair and maintenance expenses, और ये अंडर किसके आएगा, ये अंडर आ जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, अंडर में आ जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, और इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद इनपुट आई जी एस टी हमारा ऑलरेडी हमने ऊपर बना दिया है, तो इसे बनाने की आवश्यकता नहीं है। अब उसके बाद हम पार्टी का लेज़र क्रिएट कर देंगे, तो इसमें V Tech India private limited, V Tech India private limited. उसके बाद ये अंडर आएगा सन्ड्री क्रेडिटर और इसका एड्रेस, नाम, एड्रेस, स्टेट और जी एस टी नंबर डालकर इसको हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद है printing and stationery expenses, printing and stationery, ये भी अंडर किसके आएगा हमारा, यह आएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। इस वाउचर को भी हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद है डेप्रिसिएशन, तो डेप्रिसिएशन हम लेजर क्रिएट करेंगे। डेप्रिसिएशन, तो गाइस इसमें हम डेप्रिसिएशन नेम में डेप्रिसिएशन डाल देंगे और अंडर किसके आएगा, ये आएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, और इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। फिर उसके बाद है डेप्रिसिएशन की जो एंट्री है उसका हम लेजर क्रिएट करेंगे। तो नेम में आ जाएगा डेप्री सी सी टी वी कैमरा जो लेजर क्रिएट करेंगे, और सी सी टी वी कैमरा क्या है, ये हमारी फिक्स्ड एसेट्स है, तो ये फिक्स्ड एसेट्स के अंडर इसको हम डाल देंगे। फिर उसके बाद है Income Entry, तो इनकम की जो एंट्री है अब उसका लेजर हम क्रिएट करेंगे। तो नेम में आ जाएगा आर एस ग्लास कंपनी। तो जो हमारी इनकम हुई है तो ये हमारा देनदार है, डेटर है, तो ये सन्ड्री डेटर में इसको हम डाल देंगे क्योंकि हमें इससे इनकम रिसीव हुई है, तो ये हमारे लिए क्या है, ये सन्ड्री डेटर है, तो सन्ड्री डेटर अंडर में हम डाल देंगे। फिर उसके बाद name, address, state, pin code और इसका G S T N number डालकर इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा है, पहले इस वाउचर को हम सेव कर देते हैं सन्ड्री डेटर में डालकर, नाम एड्रेस आप इसमें डाल देंगे और इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। फिर उसके बाद है हमारी टू, अब उसके बाद कमीशन का हम इसमें लेजर क्रिएट कर देंगे। इसी प्रकार हमारा ऑलरेडी इसमें बना हुआ है इसलिए हम इसे नहीं बना रहे हैं। तो हमारा डिस्काउंट एंड रेबिट का जो हमारी इनकम है तो उसका हम लेजर क्रिएट करेंगे, जो इनकम की एंट्री है डिस्काउंट है एंड रेबिट रिबेट अंडर में आ जाएगा इनडायरेक्ट इनकम।
फिर उसके बाद जैसे कि हमारा कमीशन है, कमीशन रिसीव्ड इसमें नहीं है तो इसे हम कमीशन रिसीव्ड का भी लेजर क्रेडिट कर देंगे। कमीशन रिसीव्ड अंडर किसके आ जाएगा, ये आएगा हमारा Indirect Income. फिर उसके बाद हमारा यस, जो यस वाला यस एडवा एडवाइजर्स जो है ये हमारा ऑलरेडी क्रिएट हुआ है। तो गाइस अब चलते हैं अपने Tally E R P nine पे और इसकी एंट्री करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे सेल की एंट्री। तो सेल हमारी क्रेडिट होती है गाइस, हमारी जो सेल है वो हमेशा क्रेडिट होती है और पार्टी हमारी डेबिट हो जाएगी। तो हम सेल वाउचर पर जाएंगे और हम सबसे पहले डेट डालेंगे। डेट जैसे कि हमारी एक अप्रैल सन दो हज़ार अट्ठारह है। रेफरेंस में हम बिल नंबर और डेट डाल देंगे क्रॉस टैली के लिए। अब हम B S glass company account debit, तो बाय जो होती है वो हमारी डेबिट होती है टैली में और टू में क्रेडिट होती है हमारी। तो बी एस ग्लास कंपनी को हमने डेबिट कर दिया सत्तावन हज़ार छः सौ सत्ताईस से। टू आउटवर्ड सप्लाई, तो जो हमारी आउटपुट जो होती है, हमारी जो आउटपुट हमारा जी एस टी होता है, टैक्स होता है, उसको भी हम डेबिट करते हैं। To output C G S T now percent, output S G S T now percent, छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। ये तो थी हमारी Sale Entry. अब उसके बाद है Purchase Entry. Purchase हमेशा हमारी डेबिट होती है, तो Purchase हमारी डेबिट होगी और पार्टी हमारी क्रेडिट होगी, तो उससे अपोजिट होगी इसमें। तो हम जाते हैं अपने परचेज वाउचर पर। सबसे पहले डेट चेंज करेंगे, जैसे कि हमने डाल दिए दो अप्रैल सन दो हज़ार अट्ठारह और इसमें बिल नंबर डालकर डेट डालकर अब हम परचेज को डेबिट करेंगे। तो टू में हमारी जो पार्टी है वो क्रेडिट हो रही है, तो ऐसे ग्लास कंपनी पाँच लाख रुपए जो कि हमने माल ख़रीदा है, अब हम परचेज़ को डेबिट कर देंगे। हमने पार्टी को क्रेडिट कर दिया और परचेज़ को हम डेबिट कर देंगे। इनवर्ट सप्लाई चार लाख तेईस हज़ार सात सौ उनतीस और उसके बाद input C G S T sorry I G S T, इसमें आई जी एस टी एप्लीकेबल है अट्ठारह परसेंट, छिहत्तर हज़ार दो सौ इकहत्तर रुपये और इसमें हम नरेशन डालकर इस वाउचर को भी हम सेव कर देंगे। तो गाइस ये थी हमारी परचेज़ की एंट्री।
अब उसके बाद है Expenses Entry. तो अब उसके बाद हमने ऑडिट फी, तो हमारी ऑडिट फी है तो ये हमारी जनरल वाउचर में हम इसकी एंट्री करेंगे। तो सबसे पहले डेट चेंज करेंगे। तो एक्सपेंसेस, जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं गाइस वो हमारे सभी डेबिट होते हैं। तो ऑडिट फी एक्सपेंसेस डेबिट। तो गाइस हमारा जो ऑडिट फी है उसे हम डेबिट कर देंगे बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर से, और जो हमारा इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है वो भी हमारा डेबिट होता है, जैसे input C G S T नौ परसेंट और इनपुट S G S T नौ परसेंट। तो इसमें डालने के बाद यस एडवाइज़र्स को हम पचास हज़ार रुपये से क्रेडिट कर देंगे, और जो पैसों में बचता है तो उसे हम राउंड ऑफ में डाल देते हैं। तो इसमें राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट नहीं है, उसे हम क्रिएट कर लेते हैं। ऑल्ट प्लस सी दबाकर आप इसे लेजर क्रिएट कर लेंगे। तो नेम आ जाएगा राउंड ऑफ और ये आ जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। डालने के बाद इस वाउचर को हम सेव कर देंगे और इस एंट्री में नरेशन डालकर इस वाउचर को भी हम सेव कर देंगे। अब जो हमारा नेक्स्ट एक्सपेंसेस है वो है कन्वेंस एक्सपेंसेस। तो गाइज ये तो जो हमारी रजिस्टर्ड पार्टी थी, ठीक है। अब हम कन्वेंस के एक्सपेंसेस हमारे दो हज़ार रुपये के, तो वो हमने कैश में उसकी पेमेंट करी है। अभी हमने जो ऊपर वाले जो यस एडवाइ जो एडवाइज़र्स हैं उसकी हमने पेमेंट नहीं की है, बट जो कन्वेंस हमने खर्चा किया है वो हमारी कैश में हुआ है। तो जो इसकी एंट्री करेंगे डायरेक्ट वो करेंगे हमारी पेमेंट वाउचर में। तो अकाउंट में आ जाएगा कैश और कन्वेंस एक्सपेंसेस दो हज़ार रुपये। तो इस वाउचर को भी हम सेव कर देंगे। तो गाइस जो हमारी रजिस्टर्ड पार्टी है उसको हम पेबल खड़ा करेंगे, फिर उसके बाद उसकी बाद में पेमेंट कर देंगे। बट जो हमारी कैश में जो हमारा खर्चा हुआ है तो उसको हम कैश में पेमेंट कर देंगे डायरेक्ट। अब उसके बाद है फेस्टिवल एक्सपेंसेस बीस हज़ार रुपये है जैसे, तो फेस्टिवल एक्सपेंसेस सारे खर्चे हमारे डेबिट होंगे। तो ये भी हमने कैश में पेमेंट करी है इसलिए अकाउंट में कैश आ जाएगा और फेस्टिवल एक्सपेंसेस बीस हज़ार रुपये डाल देंगे और इस वाउचर को भी हम सेव कर देंगे, वो भी पेमेंट की एंट्री में। तो गाइस जो अब हमारी नेक्स्ट एंट्री है वो है रिपेयर एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस। तो ये हमारे लिए खर्चा है इसलिए हम इसे डेबिट कर देंगे। रिपेयर एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस पचपन सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ दस और इनपुट I G S T अट्ठारह परसेंट नौ सौ इक्यानवे पॉइंट अस्सी पैसे जी, इसे भी डेबिट कर देंगे क्योंकि इनपुट टैक्स हमारा डेबिट होता है। और पार्टी को हम क्रेडिट कर देंगे we take India private limited छः हज़ार पाँच सौ दो रुपये से इसे हम क्रेडिट कर देंगे पार्टी को। और जो हमारा राउंड ऑफ में जो फ़र्क आता है, डिफरेंस आता है, उसे हम राउंड ऑफ में डाल देंगे। अब उसके बाद है गाइस, उसके बाद है गाइस प्रिंटिंग एक्सपेंसेस। तो प्रिंटिंग एक्सपेंसेस हमने कैश में पेमेंट की है, तो इसे हम पेमेंट वाउचर में डायरेक्ट इसकी एंट्री कर देंगे। यदि आपने कोई कैश में पेमेंट करी है किसी भी एक्सपेंसेस की, तो आप उसे डायरेक्ट पेमेंट वाउचर में दिखा देंगे। अकाउंट में कैश आ जाएगा और प्रिंटिंग एक्सपेंसेस डाल देंगे। उसके बाद इस वाउचर को हम सेव कर देंगे अट्ठारह सौ रुपये से। अब गाइस बहुत ही इम्पोर्टेंट अब एंट्री आने वाली है डेप्रिसिएशन की, जो कि हमारी फिक्स्ड एसेट्स पर डेप्रिसिएशन हम लगाते हैं। तो इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने वाला हूं। तो डेप्रिसिएशन की भी हम जनरल वाउचर में करेंगे। डेप्रिसिएशन पच्चीस सौ, और ये डेप्रिसिएशन किस पे लगाई हमने, सी सी टी वी कैमरे पे, जो हमारी फिक्स्ड एसेट्स है। तो डेप्रिसिएशन को हम डेबिट कर देंगे और सी सी टी वी कैमरे को हम क्रेडिट कर देंगे। तो ये हमारी फिक्स्ड एसेट्स है, इसलिए हमने इसे क्रेडिट कर दिया। तो गाइस अब हमारी ये Income Entry. तो गाइस जो हमारे खर्चे होते हैं वो डेबिट होते हैं और जो इनकम होती है सभी इनकम हमारी क्रेडिट होती है। तो R S glass company account debit बीस हज़ार रुपये। तो कमीशन रिसीव्ड हुआ है, तो कमीशन हमारे लिए इनकम है, इसलिए हम इसे क्रेडिट करेंगे। तो कमीशन रिसीव्ड अकाउंट क्रेडिट बीस हज़ार रुपये से इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी जो इनकम है वो है डिस्काउंट एंड रिबेट, दो हज़ार रुपये की हमें रिबेट मिली है यस एडवाइज़र्स से। तो यस एडवाइज़र्स को हम डेबिट कर देंगे दो हज़ार रुपये से और रिबेट डिस्काउंट एंड रिबेट को हम क्रेडिट कर देंगे क्योंकि सभी इनकम हमारी क्रेडिट होती है। और नरेशन डालकर इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। तो गाइस अब चलते हैं अपने टैली पर। टैली में जाएंगे पी एंड एल में। तो जो हमने एंट्री की है इसका इफेक्ट कहाँ कहाँ पर हमें ये एंट्री दिखाई देंगी। तो ये हमारा पी एंड एल है, इसमें पहले कोई भी एंट्री नहीं थी। अब जो हमने एंट्री डाली है वो इसमें शो कर रहा है। तो जैसे कि हमने इसमें Purchase की एंट्री डाली थी पाँच लाख रुपए की, उसके बाद सेल की एंट्री डाली थी हमने ठीक है गाइस, तो ये हमारी सेल की एंट्री है, तो पी एंड एल में हमारी सेल अकाउंट में शो हो रही है। फिर उसके बाद है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में हमारी जो ऑडिट फी जो हमारी थी ये उसकी एंट्री है। फिर उसके बाद कन्वेंस एक्सपेंसेस जो हमने कैश में पेमेंट करी थी दो हज़ार रुपये के, जो हमारा कन्वेंस था। फिर उसके बाद है डेप्रिसिएशन जो हमारी डैप जो हमारी फिक्स्ड एसेट्स पर लगी थी। फिर उसके बाद है फेस्टिवल एक्सपेंसेस के हमने बीस हज़ार रुपये जो दिए थे। फिर उसके बाद प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, फिर उसके बाद है रिपेयर एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस, फिर उसके बाद राउंड ऑफ जो हमने राउंड ऑफ में डाला था। फिर उसके बाद आ जाते हैं Indirect Income. तो ये हमने एक तो कमीशन रिसीव्ड की एंट्री इसमें डाली थी और एक हमारी जो एंट्री थी वो थी डिस्काउंट एंड रिबेट की। तो गाइस जो हमने एंट्री डाली थी वो डालने के बाद अब हमारा जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस है वो तैयार हो चुका है, जिसमें कि हमारा नेट लॉस आ रहा है। तो गाइस इसी प्रकार ही आपको एंट्री डालनी है, जैसे कि मैंने बताई है। Sale, purchase, indirect expenses, direct expenses की भी सेम एंट्री होगी जैसे कि हमारी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की एंट्री हो रही है। तो गाइस ये वीडियो आपकी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching this video.